राहूल गांदी जी, पीसी चाको जी, सुभाष चोपड़ा जी, कीर्ति आजाज जी, रमेश कुमार जी, मदन मोहन जाज जी, तारिक अनवर जी, प्रमोत तिवारी जी, नरेश सेनी जी, पूनम अजाज जी, सुभाम शर्मा जी, प्रमोत यादव जी, युद्राज चौधरी जी, सतीश लोया जी, अमरिंदर सिंग जी, और बेहनों और भाईयों, बहुत समय से इंतजार कर रहे हैं, भाषन सुन सुन के ठक तो नहीं गए हैं, चुनाव का समय है, सब पार्टी के उमीदवार आपके सामने आकर बड़े बड़े भाषन करते हैं, आज कल कभी कभी ऐसे लगता है, कि मुद्दे गायब हो रहे हैं और बयान बाजी बहुत हो रही है, हो रही है कि नहीं? जो सबसे एहम मुद्दे हैं, वो कांसे हैं बताइए, जब आप यहाँ आते हैं देश भर से, किस चीज़ को ढूनने आते हैं, रोजगार को ढूनने आते हैं, परसों, कल या परसों प्रधान मंत्री जी ने एक भाशन दिया, आप सबसे ने सुना होगा, उन्होंने रोजगार की बात की, उन्होंने जो वादे किये थे, जिसके बारे में सबने इस मंच पे आपको याद दिलाया, उन्होंने उसके बारे में आप से बात की, नहीं की न दरसल यह है, बात यह है कि चाहे भाजजपता के नेता हो या आदमी पर्टी के अपनी प्रशंशा में रहते हैं आपको सुनाना चाहते हैं कि बड़े बड़े काम कीए है लेकिन जो आपकी काम की बात है उसके बारे में कम बात करते है हाल ही में एक रिपोर्ट निकली है जिसमें साथ और योकिक शेत्र में से साड़े तीन करोर रोजगार घटे हैं ये लिखा है साड़े तीन करोर रोजगार घटे हैं और देश के प्रधान मंत्री जब आपके सामने भाशन देने आते हैं तो इसका जिक्र तक नहीं करते हैं। क्या वो बता सकते हैं कि इन रोजगारों का घटना सैयोग है या प्रयोग है। बता सकते हैं कि 35 सालों में जो बेरोजगारी का दर इतना उचा हुआ है ये क्या सैयोग था या प्रयोग था उनका। वे कहते हैं कि विपक्ष ने काम नहीं करने देता लेकिन वो फिर भी बड़ी तेजी से काम कर रहे हैं। ये बात सच है। बड़ी तेजी से काम हो रहा है। बड़ी तेजी से सरकारी कमपनिया बिक रही हैं। L.I.C. बेच डाली, Air India बेच डाला, B.P.C.L. बेच डाला, B.S.N.L. बेच डाला, यहां तक की रेलवे भी बेच डाले की योजना कर रहे हैं। सच मुच, उनकी रफ़तार बहुत फास्ट है। कांग्रिस सरकार ने 14 करोर लोगों को गरीबी से निकाला। और पांट सालों में जिस तेजी से इन्होंने लोगों को गरीबी में वापिस डाला है, उसका कोई अनुमान भी नहीं कर सकता। और बयान सुनिए, यहां यूपी के कितने लोग हैं। यह बयान सुनिए, बहुत मज़ेदार बयान है। ग्रे मंत्री जी आए प्रचार करने। ग्रे मंत्री जी ने क्या कहा? कहा कि हम दिल्ली को यूपी की तरह बना देंगे। अब मैं यूपी की प्रभारी हूँ, कॉंग्रेस पार्टी की थोड़ा बता दूँ कि उन्होंने यूपी का क्या बनाया है। देश का सबसे प्रतिभाशाली प्रदेश था। आज क्या हालात है वहां की? भाजप्पा के सरकार ने किस तरह से यूपी की जनता को तरस्त किया है? मैं बताती हूँ। यूपी की जो बेरोजगारी की दर है, वो देश में सबसे उची है। हर दो मिनट, हर दो मिनट एक महिला के साथ बलातकार होता है। हर नबे मिनट एक बच्चे के खिलाफ अपराद होता है। हर रोज तीस डलितों के साथ अत्याचार होता है। हत्या के सबसे ज्यादा मामले उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश में जैसे मैंने कहा बेरोजगारी सबसे उपर है और शिक्षा सबसे नीचे स्वास्त सबसे नीचे तकरीबन सत्तर हजार युवा शिक्षक भरती में के लिए इंतजार कर रहे हैं ये हलात हैं यूपी के जहां इनकी सरकार पांच सालों से चल रही है और ये आपके सामने आकर ये हिम्मत करते हैं कि आपको कहते हैं कि दिली को भी यूपी की तरहें बनाना चाहते हैं यूपी सबसे सक्षम सबसे सक्षम प्रदेश था और आज इसके ये हलात बना दिये इनोंने अपराद ही अपराद है अराजकता है और विकास का कोई नामो निशान नहीं है यह्वी भाजआपा की बात अब सुनिए कि आम आदमी पार्टी क्या कहते हैं आम आदमी पार्टी की ये स्थिति है कि इमारत बनाईई शीला जी ने कॉंग्रेस पार्टी ने पूरी इमारत बनाई उपर से लीप आप होती करके कह रहे हैं कि या इमारत हमने बनाई दूसरों की मेहनत पर अपनी पुताई करना एक बात होती है मेहनत से निश्ठा से एक इमारत को खड़ा करना नए नए प्रोजेक्ट बनवाना एक शहर को सक्षम बनाना उसमें विकास लाना एक बहुत अलग बात होती है आप जानते हैं कि शीला जी ने जब वो मुख्य मंत्री थी तो क्या नहीं किया दिल्ली के लिए हम सब दिल्ली के वासी हैं दिल्ली में पले हैं दिल्ली में बढ़े हैं हमने खुद अपनी आखों से देखा जितनी सड़कें यहां बनी उनके समय में आज तक अगर आम आदमी पार्टी या भाजप्पा बता दे कितनी सड़क बनाई है उनका कोई मुकाबला नहीं है फ्लाइ ओवरें उन्होंने बनवाए मेट्रो उन्होंने बनवाया तमाम विकास के कारिय उन्होंने कराए आम आदमी पार्टी के नेता और भाजप्पा के नेता एक चीज में बहुत सक्षम है पब्लिसिटी कराने में प्रधान मंत्री जी बावन सौ क्रोर रुपे बावन सौ करोर रुपे सिर्फ अपनी पब्लिसिटी में डलवाते हैं और केजरिवाल जी भी कोई कम नहीं है सिर्फ दिल्ली के चुनाओं में 611 करोर रुपे खर्चे हैं पब्लिसिटी में अब बताये इतनी पबिसिटी की क्या जरूरत है अगर काम ही बात कर रहा है अगर आपका काम दिख रहा है तो उसे बढ़ाने चड़ाने की इतनी क्या जरूरत हो गई है यह इसलिए कर रहे हैं क्योंकि काम कम है कहते हैं कि शिक्षा में बहुत कारे किया लेकिन जितनी पाटशाला हैं और जितने विश्विधियाले डिली में हैं वे कongress की सरकारों ने बनवाए स्वास्त स्वास्त को देखिए कongress की सरकारों ने तमाम अस्पताल यहां पे बनवाए जब आम-ादमी पार्टी की सरकार आई थी तो आप से उन्होंने वादा किया था क्यों कम से कम पाँच हस्पताल बनाएंगे एक भी नहीं बनाया कॉंग्रेस की सरकार ने 22,000 बैड हस्पतालों में बढ़ाए थे इनके पाँच सालों में केवल 3,000 बढ़े हैं तो आप सोच सकते हैं कि बात एक तरह की होती है और असलियत यह है कि काम कुछ और हो रहा है काम क के बल पर थोड़ा बहुत करके आपके सामने बहुत बड़ी बड़ी पबिस्टी हो रही है जहां-जहां मैं जाती हूँँ दुकानदारों से बात करती हूँ छोटे व्यापारी से बात करती हूँ सब दरस्ट हैं सब मुझे कहते हैं कि GST ुटबंदी से एकद़ मार खा ग रोजगार के लिए तरस रहे हैं लेकिन ये मुद्दे उठ नहीं रहे हैं इस चुनाओं में इसके बारे में आप से बात नहीं की जा रही है कोई दूसरे देशों की बात करता है कोई फूट पहलाने की बात करता है एक जने कहते हैं कि जो भी उनकी आलोचना करता है वो देश-द्रोही है कोई और कहते हैं कि जो भी उनकी आलोचना करता है वो भरश्ट है जब कोई सवाल उठाता है आपके पक्ष में, जनता के पक्ष में कि आपके लिए अच्छा क्या है यहाँ पे विकास किस तरह से होना चाहिए, रोजगार क्यों नहीं है तब उसका मूँ बंद करने की कोशिश होती है अब आप जनता है यह देश का केंद्र है आप सब आप नेताओं को बहुत अच्छी तरह से समझते है तो आपको आप पहचानना चाहिए ज़रा अपने दिल के अंदर सोचिए देखिए कि आपके लिए काम किस ने किया है और आगे आप कैसा देश चाहते हैं, कैसा प्रदेश चाहते हैं ये कोई छोटा चुनाओ नहीं है महत्वपूर्ण बात है संजीद्गी से लीजिए कि जब आप अपना वोट डालने जाएंगे तो किस तरह का देश बनाना चाह रहे हैं किस तरह का प्रदेश बनाना चाह रहे हैं क्योंकि कि आज अगर आपके काम की बात नहीं हो अगर रोजगार की बात नहीं हो अगर विकास की बात नहीं हो अगर वैसे मुद्धे नहीं उठे जिससे आपके जीवन पर असर पड़ता है तो कुछ बहुत गलत हो रहा है और इस गलती को ठीक करने के लिए आपके हाथ में सबसे बड़ा हत्यार है जो आपका वोट है बहुत बड़ा हत्यार है सोच समझ के इस्तमाल कीजिए जब आप कॉंग्रेस को विजयी बनाएंगे तो आप जानते हैं आपने पर्खा है दिल्ली में आपका अनुभव रहा है कि काम करके आपको दिखाया है जितना भी दिल्ली में विकास हुआ है कॉंग्रेस द्वारा हुआ है इसलिए आज तारीक को जब आप वोट डालने जाएंगे पूनम जी को विजयी बनाएंगे कॉंग्रेस के तमाम उमीदवारों को विजयी बनाएं ताकि आपके प्रदेश में दुबारा एक ऐसी सरकार बने जो आपके लिए काम करें आपकी समस्याओं का हल करें बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन